Hello and welcome to SST Only. आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है हमारा चैप्टर फोर और globalization and the Indian economy. Economy का ये चैप्टर है। उससे पहले मैं आपसे यहाँ पे ये डिस्कस करना चाहता हूँ कि इस हिस्ट्री का जो फर्स्ट चैप्टर है rise of nationalism in Europe, उसको हमने कवर कर रखा है Crash Course की सीरीज में डिटेल में, और जो वेबसाइट है वहाँ पे उसका लिंक भी प्रोवाइड कर रखा है डिस्क्रिप्शन में, तो आप जाके सारे वीडियोस को फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं। अब इस चैप्टर की तरफ आते हैं। यहाँ पे हम सिर्फ वो चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं जो सीबीएसई ने रैशनलाइज सिलेबस में यानी रिवाइज सिलेबस में मेंशन किया है, और सिर्फ टू टॉपिक्स आ रहे हैं यहाँ पे, व्हाट इज Globalisation और factors that enable the globalization, तो इनको ही हम डिस्कस करते हैं। उससे पहले कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ है इम्पैक्ट ऑफ Globalisation और negative effects of the globalization, तो इसके बारे में ऑलरेडी आपने पढ़ चुके होंगे, लेकिन अगर नहीं पढ़ा है तो आप इसको पॉज करके पहले देख लो कि क्या चीज़ होती है। डायरेक्टली जंप करते हैं अपने एनसीईआरटी के कंटेंट पे। कंटेंट स्टार्ट होता है एमएनसी। एमएनसी का मतलब होता है मल्टीनेशनल कंपनीज, और मल्टीनेशनल कंपनीज के एक्सपेंशन की बात करेंगे तो अगर हम लास्ट फ्यू डेकेड्स की बात करें, जैसे आज चल रहा है 2024, तो 24 से 3-4 डेकेड्स यानी 1 डेकेड्स में 10 इयर्स होते हैं। तो अगर हम 30-40 इयर्स पहले की बात करेंगे तो हमें ये देखने को मिलता है कि जो मल्टीनेशनल कंपनीज थी वो अपने ऑपरेशंस को ऑल ओवर वर्ल्ड में बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंड कर रही थी, मीन्स फैला रही थी। अब एक्सपेंशन क्यों हो रहा है? क्योंकि कोई चीज़ वो ऐसी एक्सप्लोर करनी है जिससे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम आए। तो यही रीजन नेक्स्ट है कि वो चाहती हैं कि उनको कॉस्ट इफेक्टिव लोकेशंस मिल जाए। दैट मीन्स इमेजिन करके देखिए कि अगर वो अपने यहाँ पे, यानी जो मल्टीनेशनल कंपनीज है एप्पल, अब एप्पल अपने यहाँ पे ही मैन्युफैक्चरिंग करे, जिसकी वजह से होगा क्या, उसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन और इंक्रीज हो जाएगा। यही रीजन है कि वो एक कॉस्ट इफेक्टिव लोकेशन को ढूंढती है, दैट इज चाइना। तो एप्पल का जितना भी मैन्युफैक्चर प्रोसेस होता है वो चाइना में होता है, क्योंकि अगर यही काम कैलिफोर्निया में होगा तो उसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ज़्यादा आ जाएगी, क्योंकि वर्कर्स की जो कॉस्ट है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सैलरी हाई है। तो इसीलिए वो कॉस्ट इफेक्टिव लोकेशंस को जगह जगह पे यहाँ पे ढूंढती रहती है, and India is not an exemption. अब मल्टीनेशनल कंपनीज की वजह से एक चीज़ और आती है कि मल्टीनेशनल कंपनीज जिन एरियाज में जाती हैं, जिन कंट्रीज में जाती हैं, जहाँ पे भी अपनी प्रेजेंस को बनाती हैं, तो वो अपने साथ इन्वेस्टमेंट लेके जाती हैं, फॉरेन इन्वेस्टमेंट, क्योंकि वो अपनी फैक्ट्रीज को वहाँ पे सेटअप करेंगी। ओके, तो वो कैपिटल जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी MNC bring the foreign investment. अब ये एक इमेजेस हैं, तो आप थोड़ा सा इसको यहाँ पे एक बार पॉज करके देख सकते हैं, ठीक है, और जरा इसको एक बार और भी देख लेते हैं। सच एज एमएनसी का यहाँ पे एक्सपेंशन की यहाँ पे बात करते हैं बच्चे, तो उनको क्या चाहिए कि वो कॉस्ट इफेक्टिव लोकेशंस की रिक्वायरमेंट है। अभी जो कॉस्ट इफेक्टिव लोकेशंस हैं, अब होगा क्या, आप पैसे लेके आओगे तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है काफी ज्यादा यहाँ पे इंक्रीज हो जाएगा, यानी फॉरेन जो ट्रेड होगा वो भी इंक्रीज हो जाएगा, क्योंकि मल्टीनेशनल कंपनीज का प्रेजेंस अलग-अलग नेशंस में है। तो अगर वो मल्टीनेशनल कंपनीज आपके यहाँ पे है तो आपके यहाँ से वो अलग-अलग नेशंस को यहाँ पे क्या करेगी, अपने प्रोडक्ट्स को यहाँ पे डाइवर्सिफाई करेगी और यहाँ पे Foreign Trade आपका इंक्रीज हो जाएगा।
एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे जो एग्जाम्पल दे रखा है वो है फोर्ड मोटर्स का। इंडिया में फोर्ड मोटर्स का प्लांट है, ऑल्दो आज की अगर हम बात करें तो फोर्ड मोटर्स इंडिया से जा चुकी है, लेकिन ये पुरानी यहाँ पे एग्जाम्पल है तो उसको ही हम कंटिन्यू करेंगे। तो क्या करेगी ये जो फोर्ड मोटर्स है वो प्रोड्यूस करेगी कार्स, तो जो हमारी लोकल मार्केट्स की डिमांड्स को फुलफिल करेंगे और साथ ही साथ यहाँ की बनी हुई कार्स वो एक्सपोर्ट भी करेगा। क्यों इंडिया में उसने प्लांट क्यों चूज किया है? बिकॉज इंडिया में जो लेबर है वो काफ़ी चीपर है, जिसकी वजह से कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम आता है और यही रीजन है कि उसने कॉस्ट इफेक्टिव लोकेशन को चूज किया है। तो यहाँ पे जो एक्सपोर्ट करेंगी वो अदर डेवलपिंग नेशंस में करेगी। और यहाँ पे अगर बच्चे हम दूसरी बात करेंगे कि इसका जो सप्लाई कार और साथ ही साथ जो अलग-अलग यहाँ पे कंपोनेंट्स हैं वो ग्लोबली यहाँ से जाएंगे, दैट इज जो इंडिया के प्लांट है वहां से जाएंगे। तो इसको हम यहाँ पे ये बोल सकते हैं बच्चे कि इस तरीके से यहाँ पे कॉस्ट इफेक्टिव लोकेशंस जो हैं वो उनके प्राइस में काफी ज्यादा रिडक्शन कर देती हैं, जिसकी वजह से मल्टीनेशनल कंपनीज इन लोकेशंस को अपना मेन यहाँ पे प्रोडक्शन सेंटर बनाते हैं। अब ये तो चीज हम देख ही चुके थे यहाँ पे कि अब एमएनसी के आने से Foreign Trade काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाता है बच्चे यहाँ पे। क्यों? क्योंकि मल्टीनेशनल कंपनीज की प्रेजेंस, इमेजिन करके देखो कि फोर्ड मोटर्स ने अपना जो प्लांट है वो इंडिया में लगाया और फोर्ड मोटर्स अब इंडिया में बनी हुई कार्स को अलग-अलग आसपास की कंट्रीज में यहाँ पे सेल कर रही हैं। तो ऑब्वियसली ट्रेड किसका इंक्रीज होगा? इंडिया का ट्रेड इंक्रीज होगा, बिकॉज ऑल्दो फोर्ड मोटर्स को फायदा ज्यादा होगा, लेकिन ट्रेड हो कहां से रहा है, ओरिजिनेट कहां से हो रहा है, वो इंडिया से हो रहा है, इसीलिए इंडिया को फायदा होगा डायरेक्टली। अब एमएनसी का कंट्रोल की बात करते हैं। एमएनसी यहाँ पे बच्चे काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं Foreign Trade को कंट्रोल करने में, बिकॉज अगर जो मल्टीनेशनल कंपनीज है वो अगर अपनी प्रेजेंस से हट जाएंगी तो आपका Foreign Trade जो है बहुत ही ज्यादा यहाँ पे कम हो जाएगा। जो अभी हमने ऊपर डिस्कस किया था फोर्ड मोटर का, वही हम दोबारा से डिस्कस कर रहे हैं कि जो फोर्ड मोटर्स हैं वो आपके लोकल मार्केट के लिए जो कार प्रोवाइड करवाएंगी, लेकिन साथ ही साथ एक्सपोर्ट्स के लिए भी कार प्रोवाइड करवाएंगी, और ना कि सिर्फ कार्स बल्कि जो यहाँ पे जो कंपोनेंट्स हैं जैसे स्टीयरिंग व्हील हो गया, यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स हो गया, स्टीरियो हो गया, अलग-अलग चीजें वो यहाँ पे दूसरी कंट्रीज में प्रोवाइड करवाएंगी। नेक्स्ट पॉइंट बहुत ही अच्छा है, एमएनसी बोथ गुड्स और सर्विसेज प्रोवाइड करवाते हैं। गुड्स मतलब कार्स हो गया, मोबाइल फोन्स हो गए, और सर्विसेज मतलब सॉफ्टवेयर कंसल्टेंसी हो गया, लॉ कंसल्टेंसी हो गया, या फिर ई हेल्थ केयर फैसिलिटीज भी प्रोवाइड करवाते हैं। तो ये एमसीक्यूज के लिए आपको पता होना चाहिए कि MNC provide both goods and the services. Globalisation जो है वो एज अ फैसिलिटेटर की तरह भी काम करेगा, बिकॉज ये हेल्प करेगा आपके यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टमेंट को बूस्ट करने की, साथ ही साथ Foreign Trade को भी बूस्ट करेगा। और इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि ये प्रोडक्शन और मार्केट को जो अभी तक लोकल चल रहा था वो ग्लोबल कर देगा, जिसकी वजह से काफी ज्यादा इंटीग्रेशन हो जाता है प्रोडक्शन और दी मार्केट का, क्योंकि जो प्रोडक्शन होगा वो आपके लोकल मार्केट के लिए भी होगा, साथ ही साथ यहाँ पे ग्लोबल मार्केट के लिए भी होगा, तो आप बहुत ही ज्यादा Foreign Trade कर पाएंगे। तो इतने पॉइंट्स देखने के बाद हम डिफाइन कर सकते हैं अपने Globalisation को भैया कि Globalisation ना एक प्रोसेस है जो कि कनेक्ट करता है अमंग दी कंट्रीज। तो ये जो अमंग दी कंट्रीज का जो यहाँ पे कनेक्शन है इसको हम इंटरकनेक्शन बोल देते हैं, और साथ ही साथ यहाँ पे कंट्रीज को इंटीग्रेट कर देता है। ओके, तो इस तरीके से आप डिफाइन कर सकते हो Globalisation का।
अब एमएनसी इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो इसीलिए एमएनसी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि multinational companies important role provide करवाता है Globalisation में, बिकॉज इसका जो प्रेजेंस है वो मल्टीनेशनल है, जिसकी वजह से ये इंटरकनेक्शन और इंटीग्रेशन ईजी हो जाता है। साथ ही साथ जो एमएनसीज हैं वो गुड्स, सर्विसेज, इन्वेस्टमेंट और टेक्नोलॉजीज को लेके आते हैं यहाँ पे। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे किसके थ्रू होती हैं, Globalisation के थ्रू होती हैं, लेकिन एमएनसी इसको काफ़ी अच्छे से फैसिलिटेट कर सकते हैं। अब Globalisation जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है जैसे जैसे टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट होता जाएगा। एग्जाम्पल, अगर हम ट्रांसपोर्टेशन की बात करें तो आज आप दुनिया के किसी भी कोने में जा सकते हो and hardly it will take just 24 hours. आप कहीं पे भी जा सकते हो। अगर आप बिजनेसमैन हो तो ईजिली आप ट्रेवल कर सकते हो। वो चीज़ जो पहले यहाँ पे महीनों में होती थी और सालों में यहाँ पे पॉसिबल थी। अब जैसे जैसे टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट होता जा रहा है वैसे वैसे जो Globalisation है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होता जा रहा है बच्चे। अगेन आई एम रिपीटिंग, बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज होता जा रहा है। एग्जाम्पल से अगर हम बात करेंगे यूट्यूब, सो यूट्यूब एक क्लासिकल एग्जाम्पल है Globalisation का कि चाहे वो अगर फॉरेन में कोई वीडियो है तो आप विद इन अ सेकेंड जैसे ही वो अपलोड होती है वैसे ही विजिबल हो जाती है आपको। तो ये क्या है, Globalisation का इम्पैक्ट है यहाँ पे, ठीक है। कोई भी चीज़ अगर कोई एप्पल का न्यू प्रोडक्ट लॉन्च हुआ है कैलिफोर्निया में तो यहाँ पे वो ईजिली अवेलेबल हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो है ट्रांसपोर्टेशन की वजह से काफ़ी इंप्रूव हुई है बच्चे। तो transportation played an important role, ठीक है, Globalisation का, कि वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज कर देता है, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन जैसे जैसे इंप्रूव होता जाएगा वैसे वैसे फास्टर होता जाएगा और कॉस्ट इफेक्टिव होता जाएगा, जो लॉन्ग डिस्टेंस गुड्स डिलीवरी करने में काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प करेगा। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ हुई है Globalisation के आने से कि जो ग्लोबल कॉन्टैक्ट है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गए हैं, कि जो वर्ल्ड के रीजन अभी तक भले ही दूर हैं अगर हम बात करें डिस्टेंस वाइज, लेकिन Globalisation के आने से वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे पास आ चुके हैं। अब Globalisation में सिर्फ गुड्स और सर्विसेज ही यहाँ पे मूव नहीं होंगी, बल्कि जो पीपल्स हैं, आइडियाज़ हैं, कैपिटल्स हैं, वो सारी चीज़ भी यहाँ पे मूव होती हैं। चलिए, अब पीपल मूवमेंट क्यों करते हैं यहाँ पे? पीपल इसलिए मूवमेंट करते हैं कि वो अपनी कंट्री से जाके किसी दूसरी बेटर कंट्रीज में जाके जॉब करेंगे तो उनको अच्छी इनकम प्रोवाइड होगी, जॉब्स प्रोवाइड होंगी, एजुकेशन प्रोवाइड होगी, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हो चुकी हैं। लेकिन आज के टाइम में देखा जाएगा जैसे जैसे Globalisation बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे कुछ कंट्रीज इस पर रिस्ट्रिक्शंस भी इंपोज करती जा रही हैं, बिकॉज जो बाहर से पीपल आ रहे हैं वो लोकल पीपल की जॉब्स ले रहे हैं, जिसकी वजह से एक तरीके से रिस्ट्रिक्शंस भी काफ़ी ज़्यादा आ चुका है यहाँ पे। और ये रिसेंट फिनोमिना जो है अमेरिका में काफ़ी अच्छे से देखने को मिलता है। नेक्स्ट देखते हैं फैक्टर्स जो अलाउ करेंगे Globalisation को फास्ट पेस पे काम करने के लिए, वो है टेक्नोलॉजिकल रोल। टेक्नोलॉजिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ऑलरेडी हम देख चुके हैं कि जैसे जैसे Technology एडवांस होगी वैसे वैसे Globalisation का जो इंटीग्रेशन का प्रोसेस है, इंटीग्रेशन का प्रोसेस है बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे फास्ट हो जाएगा। ट्रांसपोर्टेशन जैसे जैसे एडवांस होता जाएगा वैसे वैसे यहाँ पे जो कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा कम होती जाएगी और फास्टर तरीके से हम लोग यहाँ पे कनेक्ट होते जाएंगे। Faster and cost effective delivery होती जाएगी बच्चे। एक एग्जाम्पल की बात करते हैं, कंटेनर ट्रांसपोर्ट के एडवांटेजेस क्या है। तो आप ये देख रहे होंगे यहाँ पे साइड में कंटेनर्स हैं और मूवीज में भी आपने देखा होगा या डॉकयार्ड्स में आपने देखा होगा बड़े बड़े कंटेनर से अब सामान शिपमेंट जिसको बोलते हैं वो एक जगह से दूसरी जगह यहाँ पे आता है। भले ही कंट्रीज का जो मेन बेस है वो यहाँ पे चाइना है, मेन मैन्युफैक्चरिंग वहाँ पे हो रही है, लेकिन विद इन अ डेज यहाँ पे क्या होता है कि वो ट्रांसपोर्टेशन यहाँ पे आ जाता है और उसके बाद पूरे जिस मार्केट है वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है और आपको गुड्स ईजिली प्रोवाइड हो जाते हैं। तो इफिशिएंट लोडिंग हो सकती है यहाँ पे, जो कंटेनर्स में वो काफ़ी लॉन्ग क्वांटिटी में यहाँ पे हो सकती है और इन कंटेनर्स को आप शिप, रेलवेज, प्लेन्स और ट्रक्स के थ्रू यहाँ पे ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। अब कंटेनर में ज़्यादा सामान आ रहा है जिसकी वजह से यहाँ पे कॉस्ट जो है वो रिड्यूस हो चुकी है और इवन अगर हम फास्टर जो ऐसे गुड्स हैं जो कि यहाँ पे अगर टाइम के साथ ख़राब हो जाते हैं तो उनको हम एयर ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी से यूज़ करते हैं, सो वो और फास्टर तरीके से अवेलेबल हो जाते हैं। अब इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन का एक एग्जाम्पल दे रखा है एनसीईआरटी में, वो भी एक टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के अंडर में ही आ जाएगा। यहाँ पे रिसेंट टाइम्स में अगर हम देखें जो टेलीकम्युनिकेशंस, कंप्यूटर्स और इंटरनेट जो था वो बहुत ही ज़्यादा रेवोल्यूशनाइज्ड हो गया। एक टाइम था वो टू जी नेटवर्क चलता था जहाँ पे इंटरनेट का पेज लोड होने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी। अब जो बड़ी बड़ी फाइल्स हैं, जीबीज में फाइल है, वो आप विद इन सेकेंड यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो अंडर दी फाइव जी या फिर जो high speed optic cable network यहाँ पे आ चुका है। अब होगा क्या, ये जो टेलीकम्युनिकेशंस बहुत ही ज़्यादा इंप्रूव हो चुका है बच्चे। अब टेलीकम्युनिकेशन में सबसे पहले तो आता क्या है, हर चीज़ आ जाती है, टेलीग्राफ्स, टेलीफोन्स, मोबाइल फोन्स, जो कि पीपल को बहुत ही ज़्यादा कनेक्ट कर देती है। जैसे आपका कोई यहाँ पे नोन है वो लंदन में रहता है या फिर यहाँ पे इंग्लैंड में रहता है या सिंपली यहाँ पे अमेरिका में रहता है, तो आप या तो व्हाट्सएप के through video call, face call, कोई भी चीज़ आप कर सकते हो, इवन आप सिंपल कॉल भी कर सकते हो, जिसकी वजह से है क्या कि इंटरकनेक्टिविटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो गई है। मीन्स इंस्टेंट इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड हो जाती है बच्चे यहाँ पे। अब कंप्यूटिंग की अगर हम बात करेंगे तो कंप्यूटर आज के टाइम पे इवन जो फोन है वो भी स्मार्टफोन्स हो गए हैं, दैट इज वो एक तरीके से मिनी कंप्यूटर की हम बात करेंगे। और हम आज के टाइम पे जो लाइफ है वो एक्सपेक्ट नहीं कर सकते विदाउट कंप्यूटर्स के, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो चीज़ें हैं वो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट और इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन में आपको यहाँ पे लिखना होगा। इंटरनेट जो है वो ऑलरेडी आपका पता है कि वो रेवोल्यूशनाइज कर रहा है। मैं ये जो वीडियोस बना रहा हूँ वो आप तक कैसे पहुँच रही with the help of the internet. तो इस तरीके से ये जो चीज़ें बच्चे वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो रही हैं। अब एक एग्जाम्पल देखते हैं Information Technology का और वो Globalisation से कैसे रिलेट करके यहाँ पे बनता है। फॉर एग्जाम्पल सपोज करिए कि यहाँ पे कोई एक किसी को मैगजीन बनानी है, तो एक लंदन न्यूज मैगजीन है। अब उसने इसका कॉन्ट्रैक्ट दिया है एक दिल्ली बेस्ड एजेंसी को जो इसको डिजाइन करेगी और साथ ही साथ प्रिंट करेगी यहाँ पे। क्यों? क्योंकि लंदन में अगर वही मैगजीन वो डिजाइन करवाएंगे, प्रिंट करवाएंगे तो जो कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा आ जाएगी। पर मैगजीन की कॉस्ट जो होगी यहाँ पे थाउजेंड रुपीज़ से ऊपर चली जाएगी। लेकिन वही काम अगर हम दिल्ली में बात करेंगे तो वो हार्डली वन फिफ्टी रुपीज़ में हो जाएगा। ये हम एक हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल अज्यूम कर रहे हैं यहाँ पे। तो हुआ क्या कि एक जो लंदन न्यूज एजेंसी थी उसने यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट दे दिया एक दिल्ली बेस्ड एजेंसी को कि वो उसकी मैगजीन और डिजाइन को प्रिंट करे। अब क्वेश्चन आ रहा है कि कंटेंट कहाँ से आएगा, तो ये जो लंदन बेस्ड मैगजीन है वो इजीली अपना कंटेंट जो है वो इंटरनेट के थ्रू यहाँ पे उसको सेंड कर देगी, मेल कर देगी या फिर बाई एनी अदर मीन्स यहाँ पे सेंड कर देगी और उसको यहाँ पे क्या कर दिया जाएगा, फिर सारी चीजें फ्रेम कर दिया जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अब डिजाइन इंस्ट्रक्शंस दे दिए जाएंगे कि हमें इस तरीके का डिजाइन लेआउट चाहिए, ये कलर स्कीम चाहिए है, सारी चीजें यहाँ पे बताएंगी दिल्ली, दिल्ली बेस्ड एजेंसी को, लंदन बेस्ड एजेंसी, और इस तरीके से इजीली यहाँ पे कम्युनिकेशन के हेल्प से हम एक मैगजीन को डिजाइन कर पाएंगे।
अब सारी जो चीज़ें हैं वो कंप्यूटर बेस्ड डिज़ाइन से हो रही हैं, तो कंप्यूटर बेस्ड डिज़ाइन से क्रिएट करके आप डायरेक्टली उसको अप्रूवल भी ले सकते हो कि ये सारी चीज़ जो हमने डिज़ाइन बनाई है क्या उसको आपके जो एक्सपेक्टेशन है वो फिट बैठती है, नहीं तो अगर आप माइनर चेंजेस या फिर कोई और चेंजेस बताना चाहते हो तो आप इजिली उसे कम्युनिकेट कर सकते हो। अब एक बार सारी चीज़ें हो गई और प्रॉपर फाइनल प्रिंट भी निकल गया, उसके बाद क्या होगा कि यहाँ पे लंदन को भेज दिया जाता है, लंदन न्यूज़ एजेंसी को बाई एयर भेज दिया जाता है और विद इन अ डेज उसको रिसीव हो जाती हैं वो फाइल्स। जो अगर वो एक्चुअल लंदन में करवाता तो इट विल टेक टाइम, लेकिन यहाँ पे with the help of the information technology ये चीज़ें जो थी वो किस तरीके से ओवर सिंप्लीफाई हो गई हैं बच्चे यहाँ पे। अब पेमेंट जो होगा वो जैसे ही यहाँ पे सारा काम पूरा हो जाएगा इंस्टेंट पेमेंट हो जाएगा, यानी जब आपको ऑर्डर मिला था तो हाफ ऑफ द पेमेंट उस टाइम हो जाएगा और बाकी जैसे ही उनको रिसीव होता है बाकी सारी चीज़ें आपके पास हो जाएंगी with the help of the internet based e banking. Next topic बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंटरेस्टिंग है, liberalisation of foreign trade and the investment. और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि यहाँ से एक शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन आने के चांसेस और प्रोबेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है। तो Liberalisation का मतलब होता है फ्री, फ्रीडम। आपके पास ये फ्रीडम है कि आप जिससे मर्जी ट्रेड कर सकते हो, ठीक है, इसी कॉन्टेक्स्ट में समझना है। उससे पहले एक Trade Barrier टर्म है। अब ये Trade Barrier क्या है सर? Trade Barrier का मतलब है रिस्ट्रिक्शन, जैसे रोड बैरियर्स होते हैं ना यहाँ पे जो आपकी स्पीड को स्लो डाउन कर देते हैं, सेम चीज ये ट्रेड बैरियर्स होते हैं। समझते हैं, एक कोई चाइनीज टॉय मेकर है और वो अपना सामान को यहाँ पे इंडिया में भेज रहा है। सिचुएशन हम एनालाइज करते हैं यहाँ पे, ये जो चाइनीज है मैंने सी से इंडिकेट किया और ये इंडिया है, तो दोनों कंपनी है, दोनों टॉयज बनाती हैं और टॉयज में वो बनाती हैं यहाँ पे एक कार, ठीक है, कार बनाती है। अब इंडिया वाली जो यहाँ पे इंडियन कंपनी है जो कार बनाती है टॉयज का, उसकी कॉस्ट है हंड्रेड रुपीज। अब चाइनीज कंपनी जो कार बनाती है उसकी कॉस्ट है यहाँ पे सिक्सटी रुपीज और सिमिलर अपीयरेंस में है दोनों कार। और ये अगर आपकी मार्केट में आ जाएगा तो कौन सी आप परचेज करोगे? सिंपल आपका आंसर क्या आएगा, दैट इज रुपीज सिक्सटी वाली। तो आपको नहीं लगता है कि ये जो चाइनीज ने जो यहाँ पे एक्सपोर्ट की है अपनी कार्स को टॉयज वाली, वो आप परचेज कर रहे हो और इसकी वजह से जो इंडियन कंपनीज कार बना रही हैं जो टॉयज वाली उनको आप नहीं कर रहे हो, तो होगा क्या कि लोग चाइनीज कार को ज्यादा प्रेफर करेंगे ओवर दी इंडियन कार को, क्योंकि वो चीपर है और सेम क्वालिटी या फिर सेम टॉयज प्रोवाइड करवा रही है। तो इस कंडीशन से बचने के लिए, यानी जो हमारे डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स हैं उनको नुकसान ना हो, तो कंट्री क्या करती है, बैरियर्स लगाती हैं। सच एज अब एग्जाम्पल करके देखो कि चाइना जो एक्सपोर्ट कर रहा है वो इंडिया का इंपोर्ट है। इसको बहुत ही अच्छे से समझना है कि जो चाइना एक्सपोर्ट कर रहा है वो इंडिया का इंपोर्ट है और जो इंडिया एक्सपोर्ट कर रहा है वो चाइना का इंपोर्ट होता है। अभी हम रिवर्स सिचुएशन देख रहे हैं कि चाइना जो भी एक्सपोर्ट कर रहा है वो इंडिया का इंपोर्ट है। चाइना से जो कार आ रही है उसकी कॉस्ट सिक्सटी है और इंडिया ने इस पे इंपोर्ट टैक्स लगा दिया है रुपीज फोर्टी। बोले सर अब आ जाओ। अब बच्चे क्या होगा कि चाइनीज कार का भी रुपीज हंड्रेड हो गया फोर्टी टैक्स लगाने के बाद, और इंडियन कार का भी रुपीज हंड्रेड हो गए। तो अब डिपेंड करेगा पीपल्स पे कि जो जिसकी क्वालिटी बेटर होगी जो चीज़ अच्छी है वो चीज़ यहाँ पे लेगा। लेकिन ऑब्वियसली अगर हम बात करें कि पहले जो सिक्सटी रुपीज़ में चाइनीज़ कार काफ़ी ज़्यादा बिकती थी वो अब नहीं बिक रही है, तो ये चाइनीज़ एक्सपोर्टर्स के लिए यहाँ पे एक बैरियर का काम करेगा। और यही Trade Barrier की डेफिनेशन है कि एक sort of import tax impose कर दिया जाता है, जिसकी वजह से होता है क्या है कि सर प्राइसेस इंक्रीज हो जाते हैं, और प्राइस जब इंक्रीज हो जाएंगे तो जो भी वो सामान यानी जो वो टॉयज था जो चाइनीज का टॉयज बेचते थे वो सोचेंगे कि यार प्राइस तो सेम ही है, तो इससे बेटर है इंडिया वाला बेचा जाए, हम क्यों इंपोर्ट करवाएंगे, तो इंपोर्ट कम हो जाता है और यहाँ पे कि जो इंडियन टॉय मेकर्स है उसको बेनिफिट हो जाएगा। तो इससे आपने यहाँ पे ये समझा। अब क्वेश्चन आता है कि Trade Barrier का पर्पस क्या है, तो government रेगुलरली Trade Barrier को यूज करते हैं कि वो Foreign Trade को रेगुलेट कर पाए, बिकॉज जो चाइना है वो ना एक बहुत ही ज्यादा माल प्रैक्टिसेस करता है, उसका नाम है डंपिंग। डंपिंग का मतलब क्या है कि चाइना में अगर एक्चुअल गुड दस रुपए का है वो तो आठ रुपए में देता है। क्यों देता है कि ज्यादा से ज्यादा उसका गुड सेल हो, आपको आदत पड़ जाए यहाँ पे और डोमेस्टिक मार्केट आपकी कोलैप्स हो जाए, जिसकी वजह से अगर हम कोविड की बात करेंगे तो इतनी एसेंशियल इवन मेडिकल सप्लाईज में भी हम डिपेंडेंट थे चाइना पे, भले हम चाइना से एनिमी हैं ठीक है एक तरीके से, लेकिन हम बात करते हैं बच्चे यहाँ पे अगर हम Globalisation या ट्रेड की बात करें तो अभी भी हम चाइना से डिपेंडेंट है। एक, एक एग्जाम्पल और बताता हूँ, हम बात कर रहे हैं ई व्हीकल्स पे शिफ्ट करना, लेकिन सारा बैटरी का जो एलिमेंट है वो चाइना से आ रहा है, है ना। तो इस तरीके की जो चीजें हैं ना उसके लिए यहाँ पे ट्रेड बैरियर्स काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं बच्चे। तो अगेन हम आते हैं, पर्पस क्या है ट्रेड बैरियर्स का, कि government इसको यूज करते हैं ताकि वो Foreign Trade को रेगुलेट कर पाए। अगर इमेजिन करके देखो, अगर मैंने इंपोर्ट टैक्स बढ़ा दिया तो क्या होगा, फ्लो डिक्रीज हो जाएगा, और अगर इंपोर्ट टैक्स कम कर दिया तो फ्लो क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो ये एमसीक्यू का फॉर्डर हो गया, इंक्रीज और डिक्रीज में फंस मत जाना, समझ में आना चाहिए। अब जरा इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में इसको समझते हैं। इंडिया ने इंडिपेंडेंस के बाद यहाँ पे प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाया, किसको, हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को, क्योंकि बच्चे इंडिया की कंडीशन इतनी खराब थी, इंडियन इंडस्ट्रीज की कंडीशन इतनी खराब थी कि अगर हम उनको अलाउ करते फॉरेन कंपनीज को तो उनसे इंडियन इंडस्ट्रीज कभी भी कम्पीट नहीं कर पाती, क्योंकि जो फॉरेन कंट्रीज की जो कंपटीशन था वो बहुत ही हाई लेवल का था, उनकी क्वालिटी, उनका यहाँ पे सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा हाई क्वालिटी का था। इंडिया की जो इंडस्ट्रीज थी वो अभी स्टैब्लिश हो रही हैं, जिसकी वजह से प्रोडक्शन की कॉस्ट ज़्यादा थी तो ओवरऑल प्राइस ज़्यादा थे और साथ ही साथ जो क्वालिटी थी वो भी अप टू दी मार्क नहीं थी। तो ऐसी कंडीशन में इंडिया ने क्या सोचा कि हम अपनी जो न्यू डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज है उनको ट्रेड बैरियर्स के थ्रू प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाएंगे, जिसकी वजह से फॉरेन कंपटीशन एंड हो जाएगा, यानी खत्म हो जाएगा। तो इसको हम यहाँ पे एक चीज और भी बोलते हैं बच्चे, क्लोज इकोनॉमी। क्या बोलते हैं, क्लोज इकोनॉमी। इसका मतलब है कि आप यहाँ पे अलाउ ही नहीं कर रहे हो Foreign Trade को होने के लिए यहाँ पे। अब साथ ही साथ ये कंप्लीट ब्लैंकेट बैन नहीं था कि भैया हम कोई भी चीज़ फॉरेन से मंगवाएंगे ही नहीं। हमने जो एसेंशियल इंपोर्ट्स थे लाइक मशीनरी हो गया, जो फर्टिलाइजर्स हो गया, जो काफ़ी एसेंशियल था उस टाइम की इंडिया की इकोनॉमी को ग्रो करने के लिए, उसको हमने अलाउ किया बच्चे यहाँ पे, ठीक है। अब जो भी इंडस्ट्रीज नाइनटीन फिफ्टीज और सिक्सटीज के टाइम पे आ रही हैं उनको हम यहाँ पे ट्रेड बैरियर्स के थ्रू क्या प्रोवाइड करवा रहे हैं, शील्ड प्रोवाइड करवा रहे हैं, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा रहे हैं बच्चे।
अब क्वेश्चन आता है कि ये जो सर ये तो गलत प्रैक्टिस है, इंडिया जो है वो अलाउ नहीं कर रही है कंपटीशन को। नहीं बच्चे, अगर आप हिस्टोरिकली देखोगे ना तो जो आज के टाइम पे बड़ी बड़ी कंट्रीज हैं, यूएसए हो गया, ब्रिटेन हो गया, लंदन हो गया, तो ये जो है सर इन्होंने भी स्टार्टिंग स्टेज में जब ये डेवलपिंग फेज में थी तो अपनी यहाँ की कंट्रीज को भी इन्होंने यानी डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स को भी यहाँ पे इन्होंने प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाई थी इन Trade Barriers के थ्रू। तो हम जो प्रोवाइड करवा रहे हैं इज़ नॉट एन एग्जेम्पशन। अब इस पॉलिसी में हमको शिफ्ट देखने को मिलता है अराउंड दी 1991 और इस फेज को हम बोल देते हैं LPG era, liberalisation, privatisation and the globalisation. Liberalisation मतलब कि government अलाउ करेगी यहाँ पे ट्रेड करने के लिए, यानी Foreign Trade करने के लिए। प्राइवेटाइजेशन जो चीजें government के अंडर में थी उसको वो प्राइवेट तरीके से देगी। अब Globalisation का मतलब ऑलरेडी हम यहाँ पे इतनी देर से पढ़ ही रहे हैं यहाँ पे। तो 1991 में इंडिया पॉलिसी को यहाँ पे चेंज करती है और government ये बोलती है कि अब जो इंडियन प्रोड्यूसर्स हैं अब क्या करेंगे, वो ग्लोबली कंपीट करेंगे बच्चे, क्योंकि अभी तक जितनी भी प्रोडक्शन प्रोवाइड करवानी थी अब वो प्रोवाइड करवा चुके थे, एक एनवायरनमेंट सेटअप हो चुका था, इंडियन इंडस्ट्रीज भी पुरानी हो चुकी थी, उनको भी यहाँ पे क्या हो चुका था कि सारी चीज़ों का यहाँ पे एक तरीके से एक्सपीरियंस हो चुका था, तो अब वो रेडी थी यहाँ पे कम्पीट करने के लिए। अब कॉम्पिटिशन में आपको पता है कि क्वालिटी और परफॉर्मेंस दोनों ही इंक्रीज होती है और प्राइस रिड्यूस हो जाता है। एक टाइम पे जब टच स्क्रीन स्मार्टफोन्स आए थे तो जो भी टेक्नोलॉजिकल जायंट्स थे, कुछ कंपनी जैसे सैमसंग हो गया, यहाँ पे ब्लैकबेरी हो गया, एसटीसी हो गया, बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली मोबाइल फोन्स को बनाते थे। फिर चाइनीज़ जो यहाँ पे कंपनीज थी वो एंटर किया और आज के टाइम पे स्मार्टफोन यानी एक टच स्क्रीन स्मार्टफोन बहुत ही ज़्यादा चीप हो चुका है यहाँ पे। तो ये किसकी वजह से हुआ? कॉम्पिटिशन की वजह से हुआ और यही चीज़ हम यहाँ पे प्रोवाइड करवा रहे थे बच्चे। अब ये जो हमारा Globalisation वाला जो एरा था, यानी हमने ये जो एलपीजी रिफॉर्म लेके आए थे, उनमें सपोर्ट किया वर्ल्ड बैंक ने, आईएमएफ ने, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने, उनको हमें लोन दिया। और बच्चे ये जो एलपीजी हुआ ना, हुआ किसकी वजह से था? क्योंकि 1991 आते आते जब हमने सारा ट्रेड बंद कर दिया था तो हमारे पास इतने भी पैसे नहीं बचे थे कि हम 15 डेज का हमारे पास सिर्फ रिजर्व था ऑयल का, और हम इंटरनेशनल मार्केट से कुछ खरीद नहीं सकते थे। सर ये क्या बोल रहे हो कि इंडिया के पास रुपए नहीं थे? बेटा रुपए तो थे, डॉलर नहीं थे यहाँ पे, क्योंकि इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन जो होता है वो फॉरेन करेंसीज में होता है और फॉरेन करेंसीज तभी आएगी जब आप फॉरेन गुड्स में ट्रेड करोगे। आप तो वो कर ही नहीं रहे थे, जिसकी वजह से आपके पास इतना भी फॉरेन रिजर्व नहीं बचा था कि आप यहाँ पे पंद्रह दिन से ज्यादा का ऑयल रिजर्व इकट्ठा कर पाओ। हम पहुंचे लोन लेने और लोन लेने के लिए उन्होंने मना कर दिया। उन्होंने बोला कि सबसे पहले आपको जो अपनी इकोनॉमी है उसको क्या करना पड़ेगा, ओपन करना पड़ेगा, जो अभी तक क्लोज थी। इसी रीजन में हमने मनमोहन सिंह ने, डॉक्टर मनमोहन सिंह सर ने ये रिफॉर्म्स को लेके आए थे, LPG, liberalisation, privatisation and the globalisation. तो ये बैकग्राउंड स्टोरी थी, अब आपको यहाँ पे पता है। चलिए चलते हैं आगे। अगर हम रिमूवल की बात, बात करेंगे, ये जो बैरियर्स को रिमूव करने के बाद क्या था कि Foreign Trade और इन्वेस्टमेंट बैरियर्स को जैसे ही हमने रिमूव किया तो अब इंपोर्ट और एक्सपोर्ट काफी ज्यादा ईजी हो गया। फॉरेन कंपनीज ईजिली यहाँ पे इंडिया में आ सकती हैं और अपने यहाँ पे ऑपरेशन को स्टैब्लिश कर सकती हैं। सो बच्चे लास्ट में अब हम यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं अपने Liberalisation को कि Liberalisation का मतलब है कि अभी तक जो government ने रिस्ट्रिक्शंस इंपोज करके रखे थे बिजनेस एक्टिविटीज में, वो रिड्यूस करेगी। जैसे ही वो रिड्यूस करती है वैसे ही बिजनेसमैन के पास या फिर बिजनेसेस के पास अपनी इंडिपेंडेंट डिसीजंस लेने की कैपेबिलिटी आ जाती है।
साथ ही साथ यहाँ पे जब वो इंडिपेंडेंट डिसीजंस ले पाएंगे तो वो मार्केट के अकॉर्डिंगली चल पाएंगे, डिमांड और सप्लाई के अकॉर्डिंगली यहाँ पे चल पाएंगे। तो जिसका मतलब है कि वो अब इंपोर्ट अपनी अकॉर्डिंगली कर सकते हैं और अपने अकॉर्डिंगली एक्सपोर्ट कर सकते हैं। गवर्नमेंट का जो रोल था वो रिड्यूस हो चुका है। तो इस तरीके से हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि Liberalisation का मतलब है एक ओपन और एक ऐसी इकोनॉमी जहाँ पे जो गवर्नमेंट के रिस्ट्रिक्शंस है वो काफी ज्यादा कम है। तो ये हमने पूरे चैप्टर को देख लिया। ओके, आई होप आपको अच्छा लगा होगा, आपको समझ में आया होगा। और प्लीज सब्सक्राइब करिए और ज्यादा से ज्यादा इसको वॉच करिए सो that जो मोर वीडियोस हैं वो जल्दी जल्दी आए और आपका Crash Course के थ्रू पूरा का पूरा सिलेबस जो है वो कंप्लीट हो जाए। और जो लिंक है वेबसाइट का जहाँ पे आपको ये सारी वीडियोस एक संग मिल जाएंगी वो है यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो वेबसाइट का लिंक मैं यहाँ पे उसको टैग कर दूंगा। तो प्लीज़ आप डिस्क्रिप्शन में जाके भी ये सारी चीज़ की इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हैं यहाँ पे। Thank you.